नवश्कार दोस्तों स्वागत है आपका आप ही के चैनल ग्रीन टेटर में टाइम हो गया फिलाल पांच बच के पंदरा मिनट इट्स 5.15 पीम और डेट है आज की पंदरा तारिक तो कल है 16 दिसंबर दिन रहेगा फ्राइडे का कल के लिए हम एनलिसिस करने के लिए ये वीड केंडल क्लोज होने वाली है ठीक है आज का दिन मज़ा आया भाई इस दिन का हम लोगे इंतजार कर रहे थे इस्पेशली बैंक निफ्टी में सुबह वीडियो जो आपको बना के बताई थी और कल से भी जो अनलिसिस किया था वो यही किया था कि बहुत जल्द आपको 800 से 1000 के गिरावट देखने को मिलेगी अब वो आज देखने को मिले वो कल देखने को मिले वो फ्राइडे को देखने को मिले वो मंडे को देखने को मिले यह मैं गैस नहीं कर सकता बट यह जरूर देखने को मिलेगी तो करना क्या है ओपनिंग को मार्क के जिए इसके नीचे ट्र मैसेज लिखके दे दिये थे 9 बज के 26 मिनिट पे कि ये SL रखिए 18696 क्योंकि ये कल का हाई है ठीक है और ये SL रखिए 44180 bank nifty का क्योंकि शायद कल का हाई तो 44138 है थोड़ा असा यार bank nifty को 50.2 पर नीचे करना पड़ता है यहां से आप देख सकते हैं क्या हमें देखने को मिला है 18387 ठीक है और फिफिटी प्लस पॉंट and bank nifty में जो आज का लो देखने को मिला है हमको मेरे ख्याल में 44380 के आसपास आ गया था लगबग 700, 7500 पॉंट तीस के आसपास ही ठीक है 44100 तो आज गया ही तो वहां से आप देख लीजिए लगबग 700, 7500 पॉंट के उपर ही मिले अब आज यह कल क्या हो सकता है ठीक है पैसा बनाओ आपका दोश्तो अनलेसिस समझ में आया हो लाइक करिएगा कल तक का ठीक है जो आपको मूव होने वाला है अगर आपको पता है try to capture that बाकी तो तेजी मंदी करके दोनों पैसा कमा सकते हैं कोई बड़ी बात नहीं ठीक है पर अगर आपको कुछ पता है कि ऐसा हो सकता है तो try to capture that move और बहुत बड़ा move बैंक निफ्टी में ऐसी candle बन नहीं रही थी ठीक है चलि आए शुरू करते हैं सबसे पहले निफ्टी में देखते हैं दो तो निफ्टी में अच्छी खासी गिरावट हुए और यह पैटर्न अब क्वालिफाई करता है इस चीज के लिए ठीक है इस चीज के लिए तो अब हमें देखना पड़ेगा 18,150 एक मिंट होड़ करिए 18,150 तक जाने के लिए अब यह हो गया है क्वालिफाई इसने 20 EMA के नीचे क्लोजिंग दी है पहली बार फस्टाइम विद रेट केंडल नौ इट केन गो अप्टू 50 EMA ठीक है 80 to 90% probability मार्किट में फिलाल यही है तो अब इसका एसल क्या होगा देखे 18,490 इस लेवल के जब तक निफ्टी नीचे है इसका target 18,200 के आसपास है बस ठीक है और कल के दिन हम हो सकता है 18,325 के आसपास को देखने के लिए तेजी तभी करिएगा जब यह लेवल क्रोस हो जाए 18,500 पचपल ठीक है अब तो फिर समराइज करता हूँ मैं निफ्टी को ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं करता हूँ यहाँ पर आप अमें clear cut बताता हूँ बी on cell side ठीक है view फिलाल यही है SL 18,490 टारगेट 18,350 पहला दूसरा टारगेट 18,300 के आसपास तीसरा टारगेट 18,250 के आसपास यह कल के लिए आप मान के चलिए ठीक है SL यह और no trading zone क्या है कि मतलब हमें trade लेना ही नहीं है sell है तो उससे निकल जाना है वो है 18,490 से लेके 18,555 इस बीच में हमें कुछ भी नहीं करना है ठीक है view बिल्कुल change हो जाएगा हम लोग तेजी में आ जाएंगे in case market क्या करता है 18,555 के ऊपर trade करने लग जाता है फिर हम buy करने की कोशिश करेंगे तो market एक बार उपर की तरफ जा सकता है इसकी probability मुझे फिलाल 10% ही लग रही है तो यह मैं live market में आपको बता दूँगा बस यह level रहेगा जहां से view change हो जाएगा buy side का trade हम लोग लेंगे अगर 18,555 के ऊपर चला जाता है ठीक है तो यह हो गया nifty थोड़ा सा में आपको इसमें और अगर बताने की कोशिश करूँ यह पकड़िये यहां पे weekend वाले analysis में ने share किया था यह आपको यहां डालना है यह third wave जो start हुई है और बिलकुल यह उपर तक जाएगा ठीक है यह चला गया यह तो support पे अभी भी देखिए तो यह pattern जो बनाया है यह यह one two three four जो correction आ रही है यह है A यह गया B अब यह आएगा C नीचे की तरफ तो जब तक इस zone में यह ठीक है जब तक इस zone में है यहां से positional market अभी bear के graft में नहीं आया है कोई बोले ना भाँ bear ना यह जुरूर बताया है कि अभी हम जिंदा है बट bear ने अब तक यह यह कुछ नहीं बोला है कि भाईया आ गया मैं तुम चले जाओ अब मेरा इक नंबर आ गया अभी तक ऐसा कुछ नहीं है जब तक nifty इस level के ऊपर है ठीक है 18,150 और यह retracement आती है 38.2 परसेंट जो की golden ratio रहे है ठीक है दोस्तों तो यह wave का retracement देखते हैं A B C pattern में कितना तक जाता है यहाँ पर बट B on cell side below this simple सी बात है ठीक है SL 18,490 किसके लिए trade करें हैं अब यह लेवल तक के लिए trade करना चाह रहे हैं हो गया आपका यह हो गया nifty अब आज आते हैं bank nifty पर bank nifty नहीं तो पूरा mood महौल फराब किया है बिल्कुली आप देखिए जो मैंने आपके साथ चीज शेयर करी थी यह आपको 43,000 पर दिखाया था मैंने यहाँ पर कि पहले दिन जब इसने पहली बार 43,000 क्रॉस किया था और यह वाली candle में इसने high लगाया 44,138 के आसपास ठीक है तो आप लगा लीजे 1138 पॉइंट की दिखी बट कितने दिन में एक दो तीन चार पांच है साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेहरा चौदा पंदरा सोला सोला दिन के अंदर बैंक निफ्टी का ये मूवमेंट है तो ये बैंक निफ्टी का नेचर नहीं है जी जब भी अपने नेचर के अगेंस चलेगी अपनी केरेक्टरिस्टिक्स के अगेंस चलेगी और ये इंपल्सिव मूव में है भाया आपके कान खड़े हो जाने चाहिए कि मार्केट में कुछ गडबड़ है गिरावट आती है ठोकना है ठीक है और ये लगबग इसने अपने सपोर्ट पे बंद किया है कोई भ इतने हैं कहां पर आई है 43,498 43,498 यहां से भी 200 200 से 300 पॉइंट की गिरावट और होनी चाहिए इसमें विदिन 1 to 2 days ठीक है विदिन 1 to 2 days और कोई भी क्लोजिंग अब इसकी यहां पर आती है रेड कलर के साथ ठीक है कोई भी क्लोजिंग इसकी ऐसे आती है रेड कलर के साथ तो यह जो चैनल चल रहा था नवंबर की स्टार्टिंग के मंद से और यह आ गई है 15 दिसंबर लगबग आप कैंडल गिंग लीजी ठीक है यह जो चोड़ाई है यह डेफिनेटली हां नीचे की तरफ हमको उतना दे प्रिश करता हूं दोसों सीर समझ में आ रही हो लाइक की देगा यह टॉप है देखें यहां पर 42,308 42,300 और यह लो पकड़ लेते हैं अल्मोस्ट 41,300 यह है 42,300 इसी के अंडल के नीचे 41,400 लगबग 800 से 900 पॉंट का यह चैनल तो कल अगर ब्रेकडाउन आता है मान लिजे अगर आता है तो ठीक है तो यहां तक आने की गुंजाइश है 42,600 अगर ब्रेकडाउन आता है 42,600 लो बेंक निफ्टी में मैं बिल्कुल भी बुलिश नहीं नौट अट आउल ठीक है ना यहां पे था ना यहां पे था ना यहां पे था हमेशा कितने ये एक-दो दिन में तो कभी हमने 100 पॉंट लिये कभी हमने 125 पॉंट लिये ऊपर से sell करके, कई एक बार SLB हिट हुआ, एक दो बार, आज जाब बराबर हो, ठीक है उपर से expiry का दिन था तो हमेशा जो move आने वाला है, उसको capture करने की कोशिश कीजी, bank nifty में अभी भी fall मुझे लगता है, pending है, अगर तेजी होती है, किसी भी परकार से, अगर नाटक बाजी और चलती है, मैं sell side का trade ही खो जूँगा with small lesson और वो market dynamic होता है, क्या price action बन रहा है, क्या candlestick बन रही है, 15 minute के चार्ट पे और 5 minute के चार्ट पे, उसके इसाब से मैं sell करने की कोशिश करूँगा वहाँ से 100-100 points तो आराम से मिलेंगे intraday और move अगर जो बाकी है भी भी pending है वो आता है तो फिर आज जैसा fall ही capture करने को भी जाए ठीक है, तो यह है दोस्तों view still is negative because of bank nifty only और nifty में भी जो pattern बनने की कोशिश हो रही है, मैंने आपको अच्छे से समझाया है यह जो golden ratio 38.2% यह यहां तक आने की कोशिश करेगा और इस चीज के नीचे अगर closing देना चालू कर दी तो फिर यह इस चीज के लिए qualify नहीं करेगा बटो खेर, बात की बात है जो 19,000 प्लस का target हम देख रहे हैं नहीं करेगा, फिफ्थ वेव के लिए ठीक है चले, थैंक्यू वेरी मुश दोस्तों वीडियो पसंद आई हो, इनलसे पसंद आया हो लाइक कीजिए, शेर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, थैंक्यू